सब्सक्राइब कीजिए Law updates यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस करें न्यू लॉ रिलेटेड जानकारी के लिए। कई लोगों के मन में अभी सवाल उठ रहा है कि अगर लॉकडाउन की वजह से उनकी नौकरी छूट जाती है तो फिर क्या उन्हें अपनी पत्नी को मेंटेनेंस देना होगा? मेंटेनेंस का मतलब होता है कि जब पति और पत्नी दोनों कोर्ट में डाइवोर्स लेते हैं और पत्नी के खर्च के लिए जो कोर्ट हर महीने राशि निर्धारित करता है, उसे ही मेंटेनेंस कहा जाता है। जब कोर्ट से पति और पत्नी को डाइवोर्स मिल जाता है तो फिर कोर्ट द्वारा कितना पैसा हर महीने पत्नी के खर्च के लिए पति को देना है, ये बात कोर्ट डिसाइड करता है। अभी जिन लोगों को अपनी पत्नी को मेंटेनेंस देना है, वो सभी व्यक्ति अभी बहुत परेशान है, क्योंकि उनकी तो अभी नौकरी छूटी हुई है और फिर वो सोच रहे हैं कि लॉकडाउन खत्म होने के बाद भी उन्हें जॉब मिलेगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है। जितने लोगों को अपनी पत्नी को मेंटेनेंस देना है, उन सभी के मन में अभी यही सवाल उठ रहा है कि क्या मुझे अपनी पत्नी को मेंटेनेंस देना होगा? क्या इस स्थिति में इसे रोका नहीं जा सकता है? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel law updates में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर लॉकडाउन के चलते या फिर लॉकडाउन खत्म होने के बाद अगर आपकी नौकरी चली जाती है तो क्या आप मेंटेनेंस को कुछ समय के लिए बंद कर सकते हैं? तो तो दोस्तों, इससे जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लॉकडाउन की वजह से आजकल सभी के काम ठप है और लॉकडाउन खत्म होने के बाद भी जॉब मिलेगी या नहीं, इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि फिर मार्केट में जितना डिमांड होगा उतनी ही जॉब की जरूरत होगी। दोस्तों, सीआरपीसी के सेक्शन 125 में कोर्ट मेंटेनेंस की राशि निर्धारित करता है। अगर लॉकडाउन के बाद आपकी जॉब चली जाती है या फिर आपकी सैलरी पहले से कम हो जाती है, और अगर आप अपनी पत्नी को पहले ही हर महीने दस हज़ार मेंटेनेंस देते थे और आपकी सैलरी पहले से कम हो जाती है, तो फिर आप अपनी पत्नी को दस हज़ार हर महीने कैसे दे पाएंगे? दोस्तों, इस हालत में आप कोर्ट में सीआरपीसी के सेक्शन एक सौ सत्ताईस में एप्लीकेशन दे सकते हैं। और अगर आप पहले अपनी पत्नी को दस हज़ार देते थे और अब आप अपनी पत्नी को पाँच हज़ार ही देने में सक्षम है, आपको जो भी परेशानी हो आप कोर्ट में एप्लीकेशन देने के बाद कोर्ट को अपनी बातों से संतुष्ट करें। अगर आपकी जॉब छूट गई है तो आप वो ही बात कोर्ट में साबित करें, या फिर आपकी सैलरी पहले से कम हो गई है तो अपनी सैलरी रिसिप्ट के माध्यम से आप कोर्ट को अपनी सारी बातें बताएं। फिर हो सकता है कि कोर्ट कुछ महीने के लिए मेंटेनेंस रोक दे या फिर मेंटेनेंस की राशि घटा दे, जब तक कि स्थिति सामान्य नहीं हो जाए, आपकी परिस्थिति अच्छी ना हो जाए। अभी जो देश की स्थिति है, आज़ादी के बाद ऐसी स्थिति कभी देखने को नहीं मिली। तो मैं आशा करता हूं कि अगर आप कोर्ट में मेंटेनेंस की राशि के लिए एप्लीकेशन देते हैं तो कोर्ट से आपको रिलीफ ज़रूर मिलेगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।